हेलो फ्रेंड, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल bsc Botany में स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Plant Kingdom. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। Plant Kingdom जो होता है वो नॉर्मली दो पार्ट्स में डिवाइड है। पहला है क्रिप्टोगैमी और दूसरा है फिनेरोगैमी। क्रिप्टोगैमी फर्दर तीन डिवीजन में डिवाइड है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइट्स में। इसके जो सब डिवीजन होते हैं थैलोफाइट्स के वो है एल्गी और फंगस। फेनेरोगैमी जो होता है उसके सब डिवीजन है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। तो सबके बारे में डिटेल में देखते हैं। सबसे पहला जो हमारा है वो है क्रिप्टोगैमी। क्रिप्टोगैमी यानी कि इसमें फ्लावर्स नहीं आते हैं पूरे लाइफ टाइम्स में। इसमें जो होता है फॉर्मेशन होता है स्पोर्स का, सीड एब्सेंट होते हैं। प्लांट बॉडी जो होते हैं वे वेल डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते, यानी कि हम लीफ, रूट और स्टीम में डिफ्रेंसिएशन नहीं कर सकते हैं। स्पोर्स जो होते हैं यहाँ पे रिप्रोड्यूस करते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होते हैं वो हिडन्स होते हैं। सबसे पहले हम इसमें देखेंगे थैलोफाइट्स को, तो इसमें एल्गी, फंगस, बैक्टीरिया, लाइकेन्स आते हैं। मेनली ये एक्वेटिक होते हैं। थैलॉइड्स स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। थैलॉइड्स स्ट्रक्चर्स में कि हम एल्गी, फंगस या फिर बैक्टीरिया देखेंगे तो उसमें हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि कौन सा पार्ट इसका स्टीम है, लीफ है या फिर राइजॉइड्स है। वेस्कुलर वेसल्स जो होते हैं यहाँ पे एब्सेंट होते हैं, इन्हें हम लोअर प्लांट्स भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्रायोफाइट्स। ब्रायोफाइट्स को हम एम्फीबियन ऑफ Plant Kingdom कहते हैं। ये नॉन वेस्कुलर प्लांट होते हैं, ये अकर करते हैं डैम्प और शेडेड प्लेसेस पे। इसका जो प्लांट बॉडी होता है वो डिफ्रेंशिएटेड होता है फूड, सीटा और कैप्सूल में। ये स्ट्रक्चर है, इसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो अपर पार्ट है वो कैप्सूल है, बीच का जो पार्ट है वो सीटा और नीचे का पार्ट्स को हम लोग फूड कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स जो होते हैं वो वैस्कुलर प्लांट्स होते हैं, या यहाँ इसीलिए इसको वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहते हैं। वैस्कुलर बंडल्स जो होते हैं यहाँ पे वेल डेवलप्ड नहीं होते, यहाँ पे नाइदर फ्लावर्स और सीड प्रोड्यूस नहीं होते। इनका जो प्लांट बॉडी होता है वो डिफ्रेंशिएट होता है लीफ, स्टीम और रूट में। ये रिप्रोड्यूस होते हैं स्पोर्स के द्वारा, for example fern, mosses etcetera. Next है हमारा फिनेरोगैमी। फिनेरोगैमी में क्या होता है कि यहाँ पे फ्लावर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे जो सीड होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं, ना कि स्पोर। प्लांट बॉडी जो होता है वो वेल फॉर्म्ड होते हैं, स्टीम, लीफ और रूट हमें देखने को मिलेंगे। सीड जर्मिनेट करते हैं न्यू प्लांट्स को। वेस्कुलर बंडल प्रेजेंट होते हैं और भी वेल डेवलप्ड होते हैं। जिम्नोस्पर्म की बात करें तो जिम्नोस्पर्म नॉन फ्लावरिंग प्लांट है, यानी कि यहाँ पे फॉल्स फ्लावर्स होते हैं, फ्लावर्स लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं बट वो फ्लावर्स नहीं होते हैं। और इसका जो सीड होता है वो नेकेड होता है। इसका जो प्लांट होता है नॉर्मली अनब्रांच होता है और ये फ्रूट को वियर नहीं करते हैं। जबकि एंजियोस्पर्म में ट्रू फ्लावर्स पाए जाते हैं, यानी कि इसे फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं। सीड जो होता है वो नेकेड नहीं होता है, इनक्लोज इनसाइड द फ्रूट होते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ब्रांचेस देखने को मिलता है और ये फ्रूट को बियर्स करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.